Learning Markets With Manish में आज हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का कल का डिस्कशन करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स का डिस्कशन करेंगे, आज की एक्सपायरी कैसी रही ये भी देख लेंगे, एंड हमने जो डिस्कशन किया लाइव मार्केट में कुछ अपडेट दिए। इनफैक्ट मैंने जब सुबह गैप अप खुला तो मैंने क्या ही लिख दिया वहाँ पे कि भाई जो टारगेट से अपसाइड में वहीं पे तो मार्केट ओपन हो रहा है, तो अपसाइड का क्या ही प्ले करोगे, राइट। तो उसके बाद आप देख ही लो वहाँ से फिर तो क्या ही बना है, नीचे ही आया है। तो यही सब चीज़ें होती हैं और आदमी मतलब कोई भी एनालिस्ट आपको बस इतना ही हेल्प कर सकता है कि वो लाइव मार्केट में आपको सही गाइड करने की कोशिश करे। मैं भी वही करने की कोशिश करता हूँ, होपफुली उससे कुछ लोगों को फायदा होता होगा। आते हैं क्या डिस्कशन था वो देख लेते हैं। कुछ मेजर कुछ चल रहा है क्या अभी दुनिया में, तो डेट सीलिंग लिमिट वाला चल रहा है, तो डेट सीलिंग की मेरी एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई थी एक वीक पहले, वो एक बार देख लीजिएगा। एज सच उसको छोड़ के और कुछ चल नहीं रहा है रिगार्डिंग कि यूएस डिफॉल्ट करेगा या नहीं करेगा। तो देखिए आप अगर खुद से नोट छाप सकते हो तो आप जानबूझ के डिफॉल्ट नहीं करोगे, राइट। तो अगर आपके पास कैपेसिटी, जैसे क्या होता है, जैसे श्रीलंका डिफॉल्ट कर गया या पाकिस्तान डिफॉल्ट कर गया, क्यों वो नोट नहीं छाप सकते हैं, उनके डेट एक्सटर्नल डेट्स हैं। एक्सटर्नल डेट मतलब आपको बाहर वाले को पे करना है। यूएस गवर्नमेंट अपने ही कंट्री से डेट लेता है, अपने ही कंट्री से मतलब अपने ही फेडरल रिजर्व से डेट लेता है, मतलब वो आपका इंटरनल डेट है। इंटरनल डेट मतलब क्या है, जितना चाहे हम उतना ले सकते हैं, राइट। तो वो चीज़ होती है इंटरनल डेट और एक्सटर्नल डेट में यही मेन डिफरेंस है। अगर आप लोगों को लगेगा ना कि इस पे थोड़ा नॉलेजेबल कोई वीडियो चाहिए तो मैं बना दूंगा। आ, हमारे यहाँ भी यही मेन एक रीज़न है कि हमारी इकोनॉमी अभी भी अच्छी कर रही है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ एक्सटर्नल डेट कम है, इंटरनल डेट जाता है। ऑल्दो इंटरनल डेट में जो इंटरेस्ट इनकम आता है, ये सब आता है, वो गवर्नमेंट का बहुत बड़ा बर्डन है। चौबीस percent of the government's revenue goes for interest funding, but उसमें कुछ कुछ ऐसे कंपोनेंट्स हैं ना जो कि घूम फिर के अपने पास ही वापस आते हैं, इसलिए उसमें दिक्कत नहीं है कहीं पे। एनीवेज आते हैं कि आज डिस्कशन क्या था वो देख लेते हैं। हाँ, तो आज डिस्कशन क्या था, देखिए पहले तो मैं ये बता दूं आपको। देखिए जैसे ही मार्केट प्री ओपन हुआ नौ आठ पे, ये तो ओपन ही टारगेट पे हुआ, आप छोड़ो वेट करते हैं कि फोर्टी थ्री एट हंड्रेड टूटे या फिर एटीन टू सिक्सटी टूटे, ठीक है। क्लियर था कि ये दोनों लेवल में जो टूटे उसके बाद ही हमको सोचना है। बैंक निफ्टी ने क्या किया, निफ्टी ने टू एट्टी के पास ही ओपन होकर टू एट्टी टू नाइन्टी वाला रेंज में ही रेजिस्टेंस लिया, वहीं से सीधा टू सिक्सटी तोड़ना चालू कर दिया, टूटते गया टूटते गया टूटते गया, फिर वापस रिटेस्ट भी करने आए यहाँ पे। इसी समय मैंने अपडेट भी किया, काफ़ी लोग क्या पैनिक में एग्जिट करेंगे, तो मैंने क्या लिखा इलेवन ट्वेंटी सिक्स पे ही निफ्टी में तो ब्रेक हुआ, कीप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस फिर एटीन टू सिक्सटी का, कि जो कॉस्ट है भाई वही ऐसे लगा के रखो। Bank Nifty will become weak below forty three sixty, और अब फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर है तो आप लॉन्ग साइड का सोच सकते हैं, forty three forty four thousand as an S L, forty three nine sixty के नीचे वीक हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखो वो इमीडिएटली उसके पास में था एंड टू सिक्सटी पे ही हर्डल लेके रिवर्स मारा एंड मारते। और जनरली क्या होता है, लोग डर जाते हैं कि भाई एसएल ले ले, एसएल ले ले, एसएल ले ले। नोटिस करके देखो इन्वर्टेड हैमर बनाया, उसके बाद क्या टूटा है, राइट। सेम चीज बैंक निफ्टी में इलेवन थर्टी के बाद हमने डिस्कस किया, यहाँ पे इसने कोशिश किया एम पैटर्न बनाने का, फिर नाइन सिक्सटी के बाद इसने काफ़ी देर ऊपर नीचे ऊपर नीचे किया, एसबीआई का रिजल्ट आया, उसके बाद न्यूज़ चैनल वाले चिल्लाने लगे रिजल्ट बहुत अच्छा, रिजल्ट बहुत अच्छा, रिजल्ट बहुत अच्छा, all time high profit, all time high profit. And उसके बाद एसबीआई जो टूटा सो टूटा ही, और ये भी टूटा। और एसबीआई कितना टूटा है वो आप इस चार्ट में देख लो कि नीचे कि कितना टूटा, एंड जिसके कारण क्या हुआ कि बैंक निफ्टी भी ऊपर से काफ़ी हल्का हो गया। तो ठीक है, मतलब न्यूज़ चैनल वालों का काम होता है कि भाई बताएंगे कि आज फोर्टी फोर वन हंड्रेड का कॉल खरीद लो, जीरो जीरो हो जाएगा and all that. Ninety percent time वो जीरो ही हो जाता है। एनीवेज आते हैं कि और क्या डिस्कशन था। हाँ, फिर हमने स्टॉक्स के भी कुछ डिस्कशन करे थे। तो यही सब कुछ कुछ चीज़ें हैं जो मैं कोशिश करता हूँ लाइव मार्केट में हेल्प कर दूँ। फिर स्टॉक्स के भी डिस्कशन थे क्लियरली। स्टॉक्स में भी अगर आप नोटिस करोगे तो कोई भी लेवल में मेजर ब्रेकडाउन नहीं आया, तो टेक्निकली मार्केट में कोई बड़ा मूवमेंट ऐसा नहीं आया। बट दो मेजर रिजल्ट जो थे आईटीसी और एसबीआई, दोनों के कारण मार्केट ने एडवर्स रिएक्शंस दिए हैं नीचे की तरफ में, तो वो चीज़ हो गया। और बाकी जनरल जो हम लोग डिस्कशन लिखते हैं वही सब लिखा था मैंने, और ऐसा तो कुछ डिस्कस करने को है नहीं। अब आते हैं कि कल क्या डिस्कशन रहेगा। तो देखिए कल का डिस्कशन ना थोड़ा सा सिंपल रखेंगे, क्यों? क्योंकि डेटा जो दिख रहा है उसी हिसाब से बताने की कोशिश करूंगा। ग्लोबल मार्केट वगैरह मैंने आज ग्रुप में ये भी लिखा ही था, ग्लोबल मार्केट को ज़्यादा ना देखें क्योंकि उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, डेटा के हिसाब से एक्सपायरी होगी, तो वो चीज़ आज दिखाई भी दी। एनीवेज उस पर हम आते हैं, बट उसके पहले एक बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट है उसके बारे में बता देता हूँ, वो सुन लीजिए एंड उसके बाद हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। देखिए हिस्टोरिकली ये देखा गया है कि जो भी कंपनी छोटी से बड़ी ग्रो करती है ना, वो बाजार में ट्रेडर्स को और इन्वेस्टर्स को बहुत ज़्यादा रिटर्न दे के जाती हैं। तो होता क्या है ना कि हमें कोई भी कंपनीज को अर्ली एज में ही आइडेंटिफाई करना पड़ता है सो that हम उससे कुछ रिटर्न्स बना पाए, राइट। और हिस्टोरिकली ये देखा भी गया है कि स्मॉल कैप कंपनीज ने फास्टर रिटर्न और बेटर रिटर्न्स दिए हैं कंपेयर टू आपके large cap and mid cap से। तो अभी इसी तरह का एक NFO स्मॉल कैप इंडस्ट्रीज पे बेस्ड लेके आ रहा है बजाज एलियंस। उसका मैं लिंक अभी डिस्क्रिप्शन में छोड़ूंगा, अगर उस लिंक को आप विजिट करोगे ना तो यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स आपको डालने रहेंगे, उसके बाद आप आगे जा सकते हो। इस प्लान का ना बेस्ट पार्ट क्या है कि ये देखिए, पहला चीज़ तो ये है कि ये आपको बजाज की तरफ से एक मिल रहा है। बजाज आलियंस खुद भी हाई सॉल्वेंसी रेशियो वाला कंपनी है जिसका 581% सॉल्वेंसी रेशियो है, जो कि आईआरडीए के नॉर्म जो 150% है उससे तो बहुत ऊपर है, ठीक है। प्लस आप अगर स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर रहे हो तो हिस्टोरिकली ये देखा गया है कि अगर 2013 में, आज से 10 साल पहले अगर आपने सौ रुपये लगाए होते मिड कैप में, तो सॉरी स्मॉल कैप में, तो आज वो फोर सिक्सटी फोर रुपीज़ होके बैठा, मतलब फोर पॉइंट सिक्स टाइम बढ़ चुके होते। तो आप समझ रहे हो कि इतना अच्छा रिटर्न आपका बैठा होता है अगर आप लॉन्ग टर्म में स्मॉल कैप में अगर इन्वेस्टेड इन्वेस्टेड रहते हो तो। प्लस अगर आप लास्ट कुछ ईयर्स का हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस देखेंगे तो वो भी काफ़ी अच्छा रहा है।
बजाज के खुद के फंड्स भी अच्छा अच्छा बीस बीस परसेंट रिटर्न्स भी काफ़ी फंड्स दे चुके हैं, तो उनके फंड्स भी आप अच्छे तरह से मतलब चेक कर सकते हो। प्लस दूसरा बेनिफिट क्या है, आपको एटीसी का टैक्स बेनिफिट मिलता है। एडिशनली जैसे ही आप ये एनएफओ में इन्वेस्ट करते हो तो जो भी अमाउंट का आप इन्वेस्टमेंट करोगे इंटू 120 टाइम्स, जो भी प्रीमियम आप पे करने वाले हो उसका 120 टाइम्स आपका फर्स्ट डे से ही आपका एक इंश्योरेंस कवर क्रिएट हो जाता है। एडिशनली ये जो इंश्योरेंस प्लान है ये ट्वेंटी थर्ड तक अभी चल रहा है, ऑलमोस्ट एंड होने आ गया है इसके एनएफओ पीरियड का। आप चाहो तो इसको देख लो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, तो डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उसको पढ़िएगा एंड उसमें फिर इन्वेस्ट करने की करिएगा, क्योंकि इसमें क्या है आपको इंश्योरेंस प्लस आपका टैक्सेशन का बेनिफिट प्लस आपका सेविंग्स का बेनिफिट प्लस ग्रोथ जो स्मॉल कैप्स में होने वाले हैं उसका बेनिफिट एक संग क्यूमुलेटिवली मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन वाले लिंक को जरूर चेक करिए। आप लोगों ने सुन लिया होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, देख लीजिएगा उसको। अब आते हैं कि डिस्कशन क्या रहेगा कल के लिए, सिंपल रखते हैं। और काफ़ी लोग ये हमारा इसका लिंक पूछते हैं कि सर टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम का लिंक देखिए डिस्क्रिप्शन में रहता है। कॉस्मोफिट के थ्रू लिंक ज्वाइन करना होता है, नॉमिनल एक अमाउंट है वो पे करिए एंड ज्वाइन कर सकते हैं। कोई उसमें मतलब ज्वाइन करना कंपलसरी नहीं है। वीडियो को ढंग से सुनेंगे, सेम ही चीज़ सिखाता हूँ मैं, अलग कुछ नहीं सिखाता हूँ, अनलेस लाइव मार्केट में कुछ अपडेट रहे तभी मैं देता हूँ, नहीं तो मैं नहीं देता हूँ। सिंपल। अब आते हैं कि एवरेज क्लोजिंग कहाँ हुई, एटीन वन थर्टी के पास हुई। मार्केट ने गैप अप खोला, उसके बाद कल के लेवल के नीचे जाके क्लोजिंग करी है। तो अब हमें मार्क क्या करके रखना है, मार्क करके रखिएगा एटीन वन हंड्रेड का लेवल कल के लिए। एटीन वन हंड्रेड अगर हम तोड़ते हैं, क्योंकि ये देखिए डबल दो बार टेस्ट हो चुका है ये जोन, ठीक है। तो अब या तो फिर इसको सपोर्ट लेना है तो यहीं से सपोर्ट लेगा कल, और वन एट्टी, वन फिफ्टी के ऊपर निकालता है तो फिर एटीन टू हंड्रेड, टू सिक्सटी ये आराम से मूव करेगा। तो क्या ध्यान रखना है कि देखिए अगर इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे चार्ट को तो दो चीजें हो सकती हैं, या तो ये आ, आपका जो इससे ब्रेकडाउन आया उसका रिट्रेसमेंट एंड फिर वापस ब्रेकडाउन इसको हम पकड़ें, या फिर ये डबल बॉटम बना के फिर बाउंस करने की कोशिश करें, दो ही पॉसिबिलिटी है। तो हम क्या ध्यान रखेंगे, 150 के ऊपर निकला तो 200, 260 तक का इजी मूव है। बट अगर किसी कारण से 1800 के नीचे अगर ये सस्टेन करा तो फिर आपका ना 18,000 तक का डोर ओपन हो जाएगा, धीरे धीरे आ जाएगा। तो वो ध्यान रखिएगा कि अगर 1800 के नीचे सस्टेन किया तो 18,000 की तरफ का डोर ईजी है, एंड 18,150 के ऊपर निकलता है तो फिर शॉर्ट साइड में रहेगा, कोई मतलब नहीं है। धीरे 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 अप साइड में स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइएगा, वो हो गया। एंड अब हमें क्या ध्यान रखना है कि ऑप्शन डेटा क्या बना रहा है। ऑप्शन डेटा मंथली एक्सपायरी में ये दिखा रहा है कि एटीन थाउजेंड में कुछ राइटिंग हुई, एटीन वन हंड्रेड, वन फिफ्टी सब पे कुछ कुछ राइटिंग, एटीन टू हंड्रेड पे मेजर राइटिंग है, ये मंथली एक्सपायरी है। यानी कि जो राइट भी कर रहे हैं ना तो मार्केट यहाँ से सत्तर पॉइंट ऊपर में राइट करने में कॉन्फिडेंस है, नीचे में नहीं है। लेकिन एटीन टू हंड्रेड पे पुट राइटिंग भी अच्छी खासी है, one lakh thirty seven thousand contracts की। अब प्रॉब्लम कहाँ पे आएगी कि जैसे ही मार्केट अगर एटीन हंड्रेड के नीचे टूटता है तो ये जो एटीन टू हंड्रेड पे इतना कॉन्फिडेंटली अभी तक पुट राइटर्स राइट करके बैठे हुए हैं, ये सबके सब पैनिक में आएंगे, शार्प डाउन मूव आपको ट्रिगर करके देंगे, ये ध्यान रखिएगा। और मंथली एक्सपायरी है तो बड़े मूव्स प्ले हो सकते हैं, तो वो ध्यान रखना है अपने को। आते हैं निफ्टी बैंक में। निफ्टी बैंक अगेन फोर्टी थ्री एट हंड्रेड भी तोड़ा लास्ट नाइन सिक्सटी के बाद एट हंड्रेड तक आया, एट हंड्रेड भी जब तोड़ा तो सेवन हंड्रेड तक का अच्छा मूव दिया है। कल अपने को मार्क क्या रखना है, फोर्टी थ्री सेवन हंड्रेड का लेवल, जहाँ के मतलब कल भी हमने यही लेवल डिस्कस किया था, फोर्टी थ्री सेवन हंड्रेड का लेवल अगर तोड़ता है ना तो forty three five hundred first level open हो जाएगा आपके लिए, ये हो गया। एंड अपसाइड में अगर हम बात करेंगे तो अपसाइड में इसको जो ब्रेकडाउन मिला है ना वो मिला है एट फिफ्टी के नीचे, ठीक है। ये रिटेस्ट में भी ना एट फिफ्टी इसने तोड़ आ, नहीं आ, मतलब तोड़ पाया ये, तो या तो फोर्टी थ्री एट फिफ्टी के ऊपर निकल जाए, तो फोर्टी थ्री एट फिफ्टी के ऊपर निकले तो फोर्टी फोर थाउजेंड तक का इजी मूव है। ऑल टाइम हाई के पास बार बार मार्केट जाके रेजिस्टेंस ले रहा है, तो उसमें एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि वहाँ पे मार्केट अगर बार बार रेजिस्टेंस लेगा तो उसी तरह मार्केट बार बार आपका हर्डल बना के रखेगा। तो क्या ध्यान रखना है अपने को, या तो फोर्टी थ्री सेवन हंड्रेड के नीचे मार्केट सस्टेन करे तो फिर फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड, फिर उसके बाद आपको फोर्टी थ्री टू हंड्रेड इस तरफ अच्छा मूवमेंट मिल सकता है देखने को। बट अगर किसी कारण से मार्केट सस्टेन करता है अबव फोर्टी थ्री एट फिफ्टी तो फिर फोर्टी फोर थाउजेंड तक का डोर ओपन हो जाएगा। एंड फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड टूटने पे बड़ा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, जो कि इसको और नीचे की तरफ ड्रैग कर सकता है, तो वो ध्यान रखिएगा एंड उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिएगा। ये हो गया। अब आते हैं ऑप्शन डेटा क्या कहता है। ऑप्शन डेटा देखिए मंथली एक्सपायरी में बना तो यही हुआ है कि बहुत एग्रेसिव कोई कॉल साइड में राइट करके नहीं गया है। फोर्टी फोर थाउजेंड में कॉल राइटिंग है, बट पुट साइड में राइटिंग कहाँ पे है? तो पुट साइड में एग्रेसिव राइटिंग आपका सीधा फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड पे ही है, लेकिन फोर्टी थ्री एट हंड्रेड में कुछ पुट राइटिंग है। तो ध्यान क्या रखना है अपने को, अपने को ये ध्यान रखना है किसी कारण से अगर मार्केट फोर्टी थ्री सेवन हंड्रेड के नीचे टूटता है तो ये जो forty four thousand, forty three nine hundred, forty three eight hundred के सब पुट राइटर्स हैं ना, और ये जो इन द मनी वाले राइटर्स हैं, सब के सब क्या एग्जिट लेंगे, उसके कारण क्या होगा, एक शार्प डाउन मूव देखने को मिल सकता है। तो वो ध्यान रखना है अपने को। अब आते हैं मेजर बैंकिंग चार्ट में, जिनके कारण बैंक से मूवमेंट होता है। पूरे दिन H D F C bank एक ही जोन में फाइट करते रह गया, सिक्सटीन फिफ्टी ऊपर सिक्सटीन फोर्टी नीचे। अपने को मार्क करके रखना है सिक्सटीन फोर्टी का लेवल नीचे में एंड सिक्सटीन फिफ्टी का लेवल ऊपर में। ये रेंज को टूटने दीजिए, सिक्सटीन फोर्टी के नीचे टूटता है तो सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी तक का जर्नी जर्नी ओपन है। सिक्सटीन फिफ्टी के ऊपर निकालता है तो फिर क्या है, मैं तो अवॉइड करूंगा, लेकिन जिसको प्ले करना है वो पाँच सात रुपए का स्टॉप लॉस करना अपसाइड में प्ले कर सकता है। आईसीआईसीआई बैंक नाइन फोर्टी जब तक नहीं टूटे तब तक वीकनेस नहीं आएगा, नाइन फोर्टी के ऊपर जब तक है स्ट्रेंथ इसमें आप मान सकते हैं। फिर आते हैं हम एक्सिस बैंक में। तो देखिए एक्सिस बैंक में क्या ध्यान रखना है अपने को, नाइन हंड्रेड फिफ्टीन का लेवल क्रूशियल था, उस ऊपर जाके पूरा वहां से रिट्रेस करके नीचे आया है। नाइन हंड्रेड ट्वेल्व थर्टीन का जो लेवल है ना, इसको ये दो तीन दिन से होल्ड करने की कोशिश कर रहा है, उसको तोड़ेगा तो सेलिंग प्रेशर देगा। तो ये जोन याद रखिएगा, नाइन हंड्रेड इलेवन ट्वेल्व का जोन है, ये लेवल टूटता है तो फिर सेलिंग प्रेशर ट्रिगर होगा इसमें। कोटक थोड़ा सा बाउंस देने की कोशिश करिए, इसने नाइनटीन ट्वेंटी का लेवल मार्क करेगा, नाइनटीन ट्वेंटी के नीचे इसमें फिर फ्रेश राउंड ऑफ सेलिंग आ सकती है। जब तक नाइनटीन ट्वेंटी के ऊपर है कोई अपसाइड में स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
रिलायंस की बात कर ले, कल हमने जोन मेंशन किया था ट्वेंटी फाइव फिफ्टी ऊपर में, ट्वेंटी फोर थर्टी नीचे में, पूरे दिन इसी में निकाल दिया। कल भी यही रेंज रखिएगा, ट्वेंटी फोर थर्टी टूटने पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड तक का जर्नी बहुत ईजी हो जाएगा। इसके लिए ट्वेंटी फाइव फिफ्टी के ऊपर ही अपसाइड मूव इसमें आता हुआ दिखाई देगा आपको। ये हो गया। अब आते हैं इन्फी। देखिए इन्फी में क्या ध्यान रखना है, ऊपर से तो अच्छा खासा टूटा, बट हम क्या मार्क करके रखते हैं नाइनटीन ट्वेल्व फिफ्टी ऊपर में, ट्वेल्व फोर्टी नीचे में। जब तक ट्वेल्व फोर्टी नहीं तोड़ता है ना, इसमें फ्रेश डाउन साइड आपको नहीं मिलेगा। एसबीआई ऊपर से थोड़ा सा करेक्ट हुआ है। मेरा मानना ये है कि रिजल्ट्स की रीडिंग के हिसाब से पॉजिटिव कुछ ज़्यादा ही फैक्टर था। फाइव एट्टी के ऊपर है या नीचे है, इस बेसिस पे आप डिसाइड करिएगा। फाइव एट्टी के ऊपर निकलेगा तो ही फिर फ्रेश बुल मूव आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला। यूएसडी आईएनआर, देखिए यूएसडी आईएनआर में मैं तीन चार दिन से ही बता रहा हूँ, कंटिन्यूअसली स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाना है। अभी भी वही है, एटी टू पॉइंट फाइव फाइव के संग आप अपना स्टॉप लॉस कोई चाहे तो ट्रेल कर सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।